हलो डिर स्टूरेंट्स आज हम क्लास नाइन्थ थ्री मैन इन अबोड नौविल की चैप्टर ट्वेल्ब की हिंदी में समली बताने जा रहा हूँ आशा करता हूँ कि आप इसे पतन करेंगे और अपने दोस्तों में शेर करेंगे तो शुरू करते हैं तीनों मित्रों ने अपनी यात्रा फिर से सुरू कर दी और मेगना कार्टा दीप पर जा पहुँचे वहाँ एक कुटिया में एक पत्था रखा था कहते हैं कि राजा जॉन ने मेगना कार्टा पर हस्ताक्चर वही पर किये थे परंतु कुछ अन्य लोग कहते हैं कि हस्ताक्चर दूसरे किनारे पर रणिंग मीड में किये गए थे पिकनिक पॉइंट के पास एक पुराने मठ के अफशेस मिले हैं कहते हैं कि हैंडरी एट वहां एनी बोलिन से भेट की भेट करने आते थे मिलने आते थे वह उससे कैंट में हैवर दुर्ग और अन्य इस्थानों पर भी मिला करते थे उन दिनों संभवता आपको इंगलेंड में कोई ऐसा इस्थान नहीं मिल सकता था जहां कोई भी प्रेमी जोडा प्यार करते हुए ना दिखें यदि आप कोई दरबाजा खोलते तो उन्हें कमरे में पाते यदि आप बगीचे में जाते तो उन्हें किसी कोने में खटा पाते तिनों मित्रों ने अपनी यात्रा जारी रखी और रात के दस बजे वो लोग डैचिक पहुँचे जोड़ ने जेरोम से पूछा कि क्या उसे याद है कि वो पिछली बार वहां कब रुके थे वे वहां पर शनीवार के दिन पहुचे थे वे भूके और ठके हुए थे वे अपने टोकरे और थैले उठाए एक होटल के पास आये थे उनका वहां ठैनने का मन था परन्तो जेरोम को वह पसंद नहीं आया क्योंकि उस पर हनिसकल नाम की फोलो की बेल नहीं थी इसलिए वे थोड़ा आगे बढ़े और एक अच्छे होटल के पास पहुचे उस पर फोलो की बेल दो थी परन्तो उसके में गेट पर एक लाल बालो वाला आदमी ख़ड़ा था हैरिस को उसकी सकल सूरत पसंद नहीं आई इसलिए वे इस होटल पर भी नहीं रोके वे किसी अन्य होटल की खोज में आगे बढ़े परन्तो नगर में अन्य कोई होटल नहीं था वे उन्ही होटलों पर लॉट आए जहां ठैना उन्हें अच्छा नहीं लगा था लेकिन दोनों होटल पूरी तरह भर चुके थे जहां पर वो रुके थे पहली बार और उन्हें सोने के लिए थोड़ा सा भी जगह प्राप्त नहीं हुई किसी ने उन्हें एक पंसारी के पास भेज दिया परन्तो वहाँ भी इस्थान भर चुका था एक बुली महिला उन्हें अपनी सहली के पास ले गई जो कभी कभी लोगों को कमरे किराये पर दिया करती थी परन्तो उसके कमरे भी भर चुके थे इसलिए वे फिर से सड़क पर आ गए और हैरिस बोला कि मैं तो यहीं मर जाऊंगा उसी समय एक लड़का वहाँ पहुचा उसके हाथ में एक बियर का डिबबा था और दूसरे हाथ में रसी बांद कर कोई चीज़ पकड़ लगए थी वे उनके लिए फरिष्टा साबित हुआ क्योंकि वे बोला कि उसकी मा के पास एक कमरा खाली है और वे लोग रात भर में रात भर के लिए उसमें रुख सकते हैं लड़का उनको अपनी कुटिया में ले गिया उसकी माने उन्हें गरम भुजन और चाय दी फिर वो सोने के लिए गए कमरे में दो बिस्तर थे एक धाई फुट के करीब लंबा था और दूसरा बिस्तर बच्चे के सोने के लिए था किसी पिकारफर उन पर सो गया लेकिन उन्होंने ये डिसाइड किया कि वो भविस्त में होटल चुन्ने के बारे में ज्यादा कोई नुक्ता चीनी नहीं निकालेंगे मिस उसमें कोई डिफेक्ट नहीं निकालेंगे तीनों आदमियों ने यात्राप में जारी रखी और वो मंकी दीख के पास दोबहर का भोजन करने के लिए रुके उन्होंने ठंडा मीट खाया जरौम को राई की चटनी खाने के इक्चह हुए परंतूबे चटनी लाना भूल गए थे वह बोला मैं इसके लिए दुन्या दे जता हैरिस ने कहा वह भी राई की चटनी के डिब्बे के लिए दुन्या दे जता उन्होंने ये बात बिना समझे जोश में कहदी और राई की चटनी मिलने पर वो अपने वचंसे मोकर भी गए वह एक आदमी के बारे में भी बताते हैं जो बोलता था कि एक बियर के गिलास के लिए वो दुन्या दे देगा वह एके स्थान पर आया है जहां उसे बियर मिल गई उन्होंने उसका मूल ले पांच फ्रेंक मागा वह बोला यह तो हैसा बहुत अधिक है और उसने इसके बारे में टाइम्स को लिखा भी था उनके पास पाइनेपल जूस का एक तिन था जिससे वो खूल का जूस पीना चाते थे परन्तु उनके पास तीन खूलने के लिए कुछ नहीं था हैरिस ने उसे चाकू से खूलना चाहा परंतु चाकू तूट गया और उसे चोट लग गई जोज ने उसे कैची से खोलना चाहां कैची उचल गई और उसकी आँख फूटते फूटते बची जेरोम ने उसे खटके से खोलना चाहां परंतु वह फिसल गया और जेरोम नाओ के बाहर जार के गिरा इसके बाबजूद भी टिन नहीं खुला फिर जॉर्ज ने टिन को पकड़ा हैरिस ने उसके उपार नुकीला पत्थर रखा और जरूम ने पत्थर पर मस्तूल से चोट मारी मस्तूल जो की नौ में लगाया जाता है बैलेंस के लिए जॉर्ज के तिनकों से बने हैट ने उसकी जान बजा दी उन्होंने तिनकों हतोर से पीट पीट कर उसकी सकर बिगार दी परन्तू वो खुला नहीं अंत में उन्होंने उसे नदी में फिक दिया वेच चाय पीने के लिए कूख हैम के पास रुके हवा जोती बिलकुल उनके डिरेक्शन में चल रही थी ये बहुत आश्यार की बात थी क्योंकि नेमा नुसार हवा सदा आपके बुरुद चलती है चाये आप किसी भी दिशा में नाव चलाएं जरुम नाव के दिशा नेंतित कर रहा था उन्होंने दूर इस्तित मचली पकड़ने की पकड़ने वाली चप्टी नाव देखी तीन ओल्ड परसन लोग मचलीयां पकड़ने के लिए कुर्सियों पर बैटे थे सूरच छिपने वाला था उनकी नाव चप्टी नाव से टकरा गई और वो तीनों ओल्ड परसन कुर्सियों से गिर गए उन्होंने इन तीनों को इस बात के लिए कोसा हैरिस ने उनसे बहुत पुलैटली वे में फिरेंडली करना चाहा परंतु उसका कोई लाव नहीं हुआ फिर वो नाव के दिशा नियंतर अजाज ने अपने हाथों में ले ली और वो महां से मार लो पहुंच गए वे नाव से बाहर आ गए और क्राउन में रुकने के लिए चले गए तो दियर श्टुएंट इस दा एंड आफ समुरी आफ चैप्टर त्वेल आपके लिए जड़ आपके लिए और भी आफ़ को ने थापके लिए